Hello friends, स्वागत है आपके चैनल Fantasy Doctor में एक बार फिर से। जो मैच हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो होने वाला है यहाँ पे Srilanka A vs Australia A के बीच जो मैच होने वाला है यहाँ पे वनडे का। इस मैच की वीडियो वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी एज ऑलवेज आपके लिए। इस वीडियो में आपके साथ स्मॉल लीग की टीम प्लस ग्रैंड लीग की टीम प्लस इन्वेस्टमेंट कैसे करनी है और क्या चीज़ें ध्यान रखनी है, वो सारी चीज़ें वन बाय वन डिस्कस करेंगे। तो उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है, जिसका नाम है Fantasy Doctor. आपको स्क्रीन पे नाम लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा। सेम नेम से हमारा टेलीग्राम चैनल अवेलेबल है, पर आपको हमारे टेलीग्राम के जो रियल और ओरिजिनल चैनल है उससे कैसे जुड़ना है, आपको करना क्या है कि वीडियो के नीचे जहाँ कमेंट करते हो वहाँ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे उस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, then उसको आपको ज्वाइन कर लेना। तो ध्यान रखना, अगर आपको हमारे टेलीग्राम के सही और ओरिजिनल वाले चैनल के साथ जुड़ना है तो आपको लिंक का ही यूज़ करना पड़ेगा जो आपको वीडियो के नीचे कमेंट में दिया हुआ है। तो ध्यान से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना जैसे मैंने आपको बताया। अब आते हैं वीडियो के मेन पार्ट पे, और उससे पहले एक चीज़ ज़रूर ध्यान रखना, जब टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करोगे तो आपको सर्च करके ज्वाइन नहीं करना है। अगर आप सर्च करके ज्वाइन करोगे तो किसी गलत या फेक चैनल के साथ जुड़ सकते हो। तो सही तरीका सिर्फ एक ही है कि आप लिंक का यूज़ करना जो वीडियो के नीचे कमेंट में आपको दिया हुआ है टेलीग्राम का। अब आते हैं मेन पार्ट पे। देखो वेन्यू जो रहने वाला है वो है यहाँ पे आर प्रेमदासा स्टेडियम कोलंबो, ध्यान रख के चलना। और फॉर्मेट रहेगा वनडे, फिफ्टी फिफ्टी ओवर का मैच है। इन्वेस्टमेंट मैं बोलूँगा इन मैचेस में थोड़ा कम करना, फो, फो, फोकस मोर ऑन जीएल, मतलब ग्रैंड लीग पे ज़्यादा फोकस रखना, स्मॉल लीग में इन्वेस्टमेंट कम रखना। रीज़न ये है कि वैसे सारे प्लेयर्स इंटरनेशनल के ऐसे मोस्ट ऑफ द ऑस्ट्रेलिया की टीम से, बट स्टिल मैं बोलूँगा कि ग्रैंड लीग पे फोकस रखना। बट आप स्मॉल लीग में भी करना चाहते हो कर सकते हो, ऐसा नहीं है कि बहुत रिस्की मैच है। आप स्मॉल लीग में इन्वेस्ट कर सकते हो और ग्रैंड लीग दोनों के लिए आपके लिए एक फेवरेबल मैच बन सकता है। बट आप ग्रैंड लीग पे करोगे तो अच्छा रह सकता है मैच, और स्मॉल लीग में भी मीडियम इन्वेस्टमेंट रख सकते हो, ठीक है। बाकी ऑस्ट्रेलिया के बारे में बात किया तो ऑस्ट्रेलिया के बारे में <clears throat> बैटिंग ऑर्डर थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है। यहाँ पे अगर बात करें ट्रेविस हेड के बारे में तो मुझे लगता है ट्रेविस हेड ओपन इसलिए करेगा क्योंकि रिसेंट में जो एक पाकिस्तान में जो इनकी सीरीज हुई थी उसमें ट्रेविस हेड ने ओपन किया था, तो हाई चांस मुझे नजर आता है कि ट्रेविस हेड ओपन करेगा और साथ ही part time off spin bowling कर लेता है। और जो अभी ऑस्ट्रेलिया पाकिस्तान की जो सीरीज गई थी उसमें काफ़ी अच्छी बैटिंग की थी, सेंचुरी स्कोर की थी ट्रेविस हेड ने और 50 प्लस के ऊपर भी स्कोर किया था एक दो मैचेस में, तो काफ़ी अच्छे टच में था। तो लगता है इस फॉर्म को कैरी फॉरवर्ड करके अगर कहीं ना कहीं मैं ट्रेविस हेड को टीम में कैप्टनसी या वाइस कैप्टनसी कर सकता हूँ कि बैटिंग और बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट करके दे सकता है, ठीक है, ध्यान रख के चलना। और यहाँ पे आपके लिए अच्छी पिक बनने वाला है।
बाकी यहाँ पे जोशा फिलिपे जो कि विकेट कीपर है और काफ़ी अच्छा बैट्समैन भी है, रिसेंट में टी ट्वेंटी ब्लास्ट खेल रहा था और अच्छे टच में था, वहाँ पे टी ट्वेंटी ब्लास्ट के दो तीन मैचेस में अच्छी फॉर्म में नजर आया था और इंटरनेशनल लेवल का एक्सपीरियंस है। और जिन प्लेयर का आगे मैंने प्लेन का साइन बनाया, समझ जाना वो ऑस्ट्रेलिया के लिए इंटरनेशनल खेल चुके हैं, तो कहीं ना कहीं उनके पास एक्सपीरियंस भी अच्छा है इंटरनेशनल लेवल का। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे जोशा फिलिपे आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन बन सकता है और इसको ऑस्ट्रेलियन एशियन कंडीशंस में खेलने का थोड़ा एक्सपीरियंस भी जब ये लास्ट टाइम आरसीबी के लिए आईपीएल में खेला था। बाकी पीटर हैंड्सकॉम इनमें थोड़ा एक्सपीरियंस प्लेयर है और काफ़ी लंबे टाइम से खेल रहा है, कभी टीम से बाहर रहता है, कभी टीम के अंदर अंदर रहता है। एशियन कंडीशन में इसकी वनडे इंटरनेशनल में सेंचुरी है, इंडिया के अगेंस्ट ही सेंचुरी मारी थी जब ये इंडिया आया था और अच्छा एक्सपीरियंस है। राइट हैंड बैट्समैन है, सिंगल डबल करके खेलता है गेम को, मतलब स्ट्राइक रोटेट करता है और आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन बन सकता है यहाँ पे पीटर हैंड्सकॉम। बाकी यहाँ पे जोश इंग्लिश को रिसेंट में ही इंटरनेशनल टीम में मौका मिला और यहाँ पे इसका जो परफॉर्मेंस था बिग बैश लीग में वो अच्छा था, तो उस बेसिस पे टीम ने अच्छा परफॉर्मेंस किया था। लास्ट ईयर ये टी ट्वेंटी ब्लास्ट में one of the top run getters में भी था, तो होप करता हूँ कि वैसे ही ओपनिंग भी कर लेता है और बट यहाँ पे उम्मीद करता हूँ कि जैसे बिग बैश में रिसेंट में सेकंड डाउन खेल रहा था और ऑस्ट्रेलिया की टीम के लिए भी, तो मुझे लगता है कि सेकंड या थर्ड डाउन बैटिंग करते हुए नजर आ सकता है। बाकी है Nick Maddinson, left hand batsman है, तो ये थोड़ा ऐसा टाइप का प्लेयर है कि भरोसेमंद नहीं है, तो हिट और आउट वाला प्लेयर है, बट ऐसा प्लेयर भी है ये कि 25 बॉलर में वनडे इंटरनेशनल में हाफ सेंचुरी भी कर सकता है। पावरफुल हिटर है, left arm orthodox spin bowling कर लेता है, जैसे कि जो श्रीलंकन कंडीशन है वो स्पिन स्पिनर्स के लिए कहीं ना कहीं थोड़ा फेवरेबल रहती है, तो वहाँ पे यहाँ पे निक मैडिनसन डेफिनेटली यहाँ पे चांस क्रिएट कर सकता है और हीट की तरह ऑफ स्पिन बॉलिंग मतलब या स्पिन बॉलिंग करके। बाकी यहाँ पे है Matthew Renshaw, off spin bowler है, ये ऑस्ट्रेलिया के लिए टेस्ट मैचेस में खेलता था, ज़्यादा नहीं खेला बट कुछ मैचेस खेला है। लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, बिग बैश में आपने इसको खेलते हुए देखा होगा एडिलेड स्ट्राइकर्स के लिए अच्छा ऑप्शन है, बट ग्रैंड लीग में ट्राई करोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। बाकी सीन एबट को रिसेंट में इंटरनेशनल टीम में मौका मिला और इसने बिग बैश हो या फिर इंटरनेशनल दोनों फॉर्मेट में अच्छा परफॉर्मेंस करा और आप इसे वाइस कैप्टनसी भी कर सकते हो, तो कहीं ना कहीं सीन एबट आपके पास एक अच्छा ऑप्शन बन सकता है बैटिंग और बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट करने वाला। बाकी मार्क स्टेकेटी भी एक ऑलराउंडर है, बट मैं स्टेकेटी को थोड़ा ग्रैंड लीग के लिए प्रेफर करूंगा, बट इसका बिग बैश में परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा है। स्कॉट बॉलैंड इंटरनेशनल खेल चुका है, रिसेंट में जो एशेज हुई थी उसमें इंग्लैंड के अगेंस्ट छः विकेट निकाले थे, तो एक बड़ी बहुत बड़ी उम्र में जाके इसको इंटरनेशनल टीम में ऑस्ट्रेलिया की डेब्यू करने का मौका मिला था टेस्ट में और काफ़ी अच्छे परफॉर्मेंस स्कॉट बॉलैंड की रही थी। राइट आर्म फास्ट बॉलर है, उम्मीद करते हैं कि अगर ये खेलता है तो आपको स्टार्टिंग में पावर प्ले में विकेट ला के दे सकता है, एक या दो, ध्यान रख के चलना। बाकी जाय रिचर्डसन से मुझे बहुत एक्सपेक्टेशन है, जिस तरीके इसके पास पेस है, last year Big Bash League में टॉप विकेट टेकर्स में से रहा था, तो रिचर्डसन से काफ़ी एक्सपेक्टेशंस हाई और लास्ट ईयर पंजाब के लिए किंग्स इलेवन पंजाब के लिए भी खेला था आईपीएल में, ध्यान रख के चलना। तो कहीं ना कहीं अगर बोला जाए तो रिचर्डसन के पास वो पेस है, वो गति है और डेफिनेटली यहाँ पे श्रीलंका के जो अनएक्सपीरियंस्ड जो टॉप ऑर्डर बैट्समैन है उनमें विकेट निकाल के दे सकते हैं यहाँ पे जाय रिचर्डसन। तो आप स्मॉल लीग में थोड़ा डिफरेंट जाके वाइस कैप्टनसी दे सकते हो रिचर्डसन को। तनवीर सांगा जो है वो लेग स्पिन बॉलर है, यंग प्लेयर है और अंडर 19 खेला था लास्ट ईयर। इसके पास वो कैपेबिलिटी है और इसने जो परफॉर्मेंस की थी बिग बैश लीग में लास्ट दो सीज़न में, उसके बेसिस पे इसको मौका मिला है और विकेट टेकर बॉलर की लिस्ट में आता है। बाकी बेंच में मुझे लगता है कि मैथ्यू कुनमैन, कुनमैन जो कि एक, एक और spin bowler left arm orthodox, शायद मुझे लगता है बाहर ही बैठेगा। मार्कस हैरिस जो है कि ओपनर है और ये जनरली ऑस्ट्रेलिया के लिए आपने टेस्ट मैचेस में ओपनिंग करते हुए देखा होगा। और यहाँ पे हेनरी हंट भी ओपनर है। बाकी यहाँ पे एरोन हार्डी जो फास्ट बॉलर है अपने पर्थ स्कॉचर्स के लिए बिग बैश में खेलते हुए देखा होगा, मीडियम फास्ट बॉलर है और एक ऑलराउंडर है। बाकी यहाँ पे है T Murphy, Todd Murphy off spin bowler है। अब बात की जाए इंपॉर्टेंट प्लेयर की तो मुझे लगता है कि भाई आपके लिए Travis Head, Joshua Philippe, Handscomb और इंग्लिश टॉप फोर इंपॉर्टेंट बन सकते हैं। और इंग्ल-, मैं बोलूँ तो यहाँ पे मेडिनसन को आप ले सकते हो क्योंकि बैटिंग सेक्शन में आपको एक ऑलराउंडर मिल रहा है। रेनशो को मैं जीएल के लिए प्रेफर करूँगा। सीन एबेट यहाँ पे एबॉट और बॉलैंड और यहाँ पे रिचर्डसन को मैं मिस नहीं करूँगा। कुछ प्लेयर्स पिक रहने वाले मेरी तरफ से ऑस्ट्रेलिया की टीम से ये है। अब देखो श्रीलंका की टीम में जो है वो इंटरनेशनल लेवल की जो प्लेयर की एक्सपीरियंस है उसकी कमी है, तो कहीं ना कहीं इसलिए श्रीलंका की टीम थोड़ी वीक नज़र भी आती है। निकोलस डी का पहला इंटरनेशनल लेवल भले ही खेला, अभी रिसेंट में जो टेस्ट मैचेस खेल के आ रहा है बांग्लादेश के अगेंस्ट, तो अच्छी परफॉर्मेंस वहाँ रही थी, हाफ सेंचुरी स्कोर की थी। और तो कहीं पे कहीं ना कहीं डिकवेला को ले सकते हैं, एक्सपीरियंस प्लेयर है, विकेट कीपिंग सेक्शन में जा सकते हो। और शायद फर्नांडो ने भी टेस्ट मैच अभी रिसेंट में बांग्लादेश के अगेंस्ट खेला था, राइट हैंड बैट्समैन है, क्लास है बंदे के पास, अच्छा परफॉर्म कर सकता है, एक्सपीरियंस है थोड़ा इंटरनेशनल लेवल का तो ले सकते हो। अफ्रीका जैसी कंडीशन में आके अफ्रीका के अगेंस्ट अच्छी परफॉर्मेंस नहीं की थी जब लास्ट टाइम गया था। एन फर्नांडो को जीएल में ट्राई कर सकते हो। धनंजय डिसिल्वा के ऊपर काफ़ी कुछ डिपेंड करता है, अगर ये अच्छा करेगा तो टीम अच्छा करेगी, अदरवाइज क्योंकि इनकी टीम में सबसे एक्सपीरियंस और सबसे ज़्यादा जो मतलब बोलूँगा वैसे डिकवेला के पास है, पर धनंजय डिसिल्वा एक मेन रोल प्ले करेगा और एक ऑलराउंडर ऑफ स्पिन के साथ बैटिंग करेगा। तो आपके पास इनकी टीम से अगर किसी को कैप्टनसी या वाइस कैप्टनसी करनी है तो आप धनंजय डिसिल्वा को कर सकते हो। अशन भंडेरा को मैं ग्रैंड लीग के लिए रिकमेंड करूँगा, लेग स्पिन बॉलिंग कर लेता है और मेन बैट्समैन है, ध्यान रखना मिडिल ऑर्डर में खेलेगा। बाकी यहाँ पे Kamindu Mendis left arm orthodox spin bowler है, तो कहीं ना कहीं ऐसा ऑप्शन है जिसको बहुत कम सिलेक्शन रेट है, कंप्लीट ऑलराउंडर है, बैटिंग अच्छे कर लेता है, लेफ्ट आर्म ये भी थोड़ा बहुत खेला इंटरनेशनल लेवल पे श्रीलंका के लिए, तो ले सकते हो इसको भी। बाकी है डी वेलालेग, तो यहाँ पे जरूर ट्राई करना ग्रैंड लीग में भंडारा को। बाकी अगर बात किया तो कमेन-, कमिंदु मेंडिस आपके लिए स्मॉल लीग के लिए भी अच्छा ऑप्शन बन सकता है। कंप्लीट ऑलराउंडर, कंफर्म बैटिंग और बॉलिंग दोनों अच्छी करता है और बैटिंग और बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट करेगा। भंडारा की रेगुलर बॉलर नहीं है, बाकी अगर बात की जाए तो यहाँ पे है दिनुथ वेलालेग, इसके सबसे स्पेशलिटी क्या है कि left arm orthodox spin bowler. सबसे बड़ी बात क्या है कि अभी रिसेंट में जो अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप गया है उसमें श्रीलंका का कैप्टन था, और आपको शायद याद हो तो पूरी श्रीलंका की टीम में जिस बंदे ने अपनी टीम को काफ़ी आगे तक पहुंचाया था वो था यहाँ पे वेलालेग। ये बैटिंग भी करता था, बॉलिंग भी करता था, दोनों से कंट्रीब्यूट करता था अकेले दम पे, तो इसके पास वो कैपेबिलिटी है तो अच्छा कर सकता है, मैं टीम में ज़रूर लेके जाऊँगा। बाकी धनंजय लक्षण ऑलराउंडर में आपको एक ऐसा ऑप्शन मिल रहा है, आपने अगर लिंक जैसे इंडिया में आईपीएल होता है और श्रीलंका में होता है लंका प्रीमियर लीग, उसको फॉलो करा होगा तो आपको धनंजय लक्षण के बारे में काफ़ी कुछ पता होगा। एक मीडियम फास्ट बॉलर है और कंप्लीट ऑलराउंडर है, और इसकी जो परफॉर्मेंस थी लंका प्रीमियर लीग में बहुत ही ब्रिलियंट थी, हमेशा अपनी टीम में रखता था मैं इसको। और आपको याद हो तो अबू धाबी टी टेन शायद इसको वहाँ भी मौका मिला था अभी, तो ये आप जरूर ट्राई कर सकते हो स्मॉल लीग है ग्रैंड लीग दोनों में। बाकी पुलिना तिरंगा लेग स्पिन बॉलर है, जीएल पिक, लियाना जे लियाना फास्ट बॉलर है और मधुन शना का फास्ट है। और यहाँ पे Hashan Daniel off spin bowler है। अब ध्यान रखना कि मैं बॉलिंग में श्रीलंका के प्लेयर्स को उतना प्रेफर इसलिए नहीं करूँगी, जो ऑस्ट्रेलिया के पास है एक्सपीरियंस्ड इंटरनेशनल प्लेयर है, तो मुझे बॉलिंग में कोई भी विकेट निकाल के दे सकता है श्रीलंका की टीम से। बाकी बेंच के बारे में अगर बात किया तो है लहीरू उद्दारा, विकेट कीपिंग मुझे लगता है बाहर बैठेगा, मधुशना का बाहर बैठते हैं, वधुगे क्रॉस पुले जो डोमेस्टिक का one of the best batsman माना जाता है। बाकी यहाँ पे एस अरांचिगे, यहाँ पे है तराका, मधुशन और यहाँ पे फर्नांडो, ये तीन फास्ट बॉलर है। तो मुझे लगता है कि शायद अगर खेलते हुए तो हमारे लिए उतने इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे, इंपॉर्टेंट रहेंगे तो यहाँ पे डिकवेला और शादा फर्नांडो, धनंजय बंडारा, then यहाँ पे मेंडिस और यहाँ पे अंडर नाइनटीन कैप्टन दिनुत वेलालेग। और बॉलिंग में अगर ट्राई करना है तो यहाँ पे धनंजय लक्ष्मण एक अच्छा ऑलराउंडर है और पुलिना तरंगा है, तो ये कुछ ऑप्शन आपके लिए बन सकते हैं श्रीलंका की टीम से। फिलहाल मैं आपको एक स्मॉल लीग की टीम और तीन ग्रैंड लीग की टीम देने वाला हूँ। सेम टीम को किसी भी ऐप में लगा सकते हैं, ना ही कोई क्रेडिट का इशू आने वाला है और विदाउट एनी इशू आप इस ऐप में खेल सकते हो। काफ़ी अच्छी ऐप है और हमने लास्ट दो साल से इस ऐप में काफ़ी अच्छी विनिंग्स करी है, तो आप भी इस ऐप में खेलना चाहो तो कर सकते हो। इस ऐप का लिंक जब आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करोगे तो वहाँ मिल जाएगा, ब्लू कलर का लिंक और रेफर कोड रहेगा साइन अप के लिए doctor D O C T O R, refer code doctor डालोगे तो आपको एक तो फ्री का बोनस मिल जाएगा, साथ ही हमारी Fantasy Doctor की फैमिली में ऐड होगी, जिससे आपको फ्यूचर में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो ध्यान से ऐप को रेफर कोड को यूज़ कर लेना साइन अप करते हुए और ध्यान रख के चलना इस चीज़ को। बाकी आते हैं मेन टीम पे। स्मॉल लीग की टीम जो रह सकती है वो ये रहेगी, एक आधा चेंज मैं कर सकता हूँ। यहाँ मैंने रखा है निरोशन डिकवेला को, एक्सपीरियंस इंटरनेशनल प्लेयर है। यहाँ पे मैंने लिया है जोशफ फिलिपे को, इंग्लिश को मैं जीएल के लिए ट्राई करूँगी, मुझे लगता है मिडिल ऑर्डर बैटिंग कर सकता है और मैं एक टीम के मैक्सिमम सात ही प्लेयर ले सकते हैं, इसलिए मैं इंग्लिश के थोड़ा जा रहा हूँ। और फिलिपे से एक्सपेक्टेड है कि टॉप ऑर्डर में ओपनिंग करते हुए नजर आ सकता है।
बाकी यहाँ पे अगर बात की जाए तो यहाँ पे पीटर हैंड्स का मोशादा फर्नांडो और मेडिनसन एक ऑलराउंडर का रोल प्ले कर सकता है। अगर आप एक एक्स्ट्रा बॉलर या ऑलराउंडर के साथ ऑस्ट्रेलिया के जाना चाहते हो तो फिर आप यहाँ पे मेडिनसन को ड्रॉप करके क्रॉस पुले या फिर आप जा सकते हो एन फर्नांडो के साथ, तो ये चेंज कर सकते हो। मुझे लगता है मार्कस हैरिस बाहर ही बैठेगा क्योंकि ओपनिंग में मुझे लगता है ऑलरेडी स्लॉट फुल है और यहाँ पे ये टेस्ट प्लेयर है यहाँ पे मार्कस हैरिस, तो ये कुछ ध्यान दे सकते हो। बाकी अगर बात करें ट्रेविस हेड के साथ गया हूँ, धनंजय डिसिल्वा के साथ गया हूँ, सीन एबॉट के साथ गया हूँ। ग्रैंड लीग में आप मैथ्यू रेंशो कर सकते हो। धनंजय लक्षल गेम चेंजर पिक रहेगा आपके लिए, बहुत कम सिलेक्शन रेट रहेगा बट एक अच्छा ऑलराउंडर है। अशेन बंडेरा को भी जीएल में ट्राई करना, मेन बैट्समैन है, पार्ट टाइम कभी कभार बॉलिंग करता है। और कमिंदु मेंडिस को चाहो तो एक पल के अलावा यहाँ पे डिकवाला को ड्रॉप करके मेंडिस के साथ, या फिर आप एक और चेंज कर सकते हो यहाँ पे दिनुत वैल्यू लेक वेला लेक को ड्रॉप करके जाओ तो यहाँ पे कमिंदु मेंडिस के साथ जा सकते हो। तो ये चेंज आप करना चाहो तो कर सकते हो और ये भी अच्छा ऑप्शन बन सकता है आपके लिए, ठीक है। बाकी अगर बात किया मैंने लिया स्कॉट बॉलैंड को, जाय रिचर्डसन को और वेल्ला लेक को लेना तो मैं चाहता हूँ, मैक्स स्टेकिटी को भी अच्छा ऑप्शन है। तनवीर सांगा जरूर ट्राई कर लेना स्पेशली ग्रैंड लीग में। और वेल्ला लेक और मधुशन में से यहाँ पे वेल्ला लेक एक ऑलराउंडर है और अंडर नाइनटीन का स्टार ऑलराउंडर है, इसलिए मैं इसके साथ जा रहा हूँ। कैप्टनसी में देखे जा रहा हूँ यहाँ पे ट्रेविस हेड को वाइस कैप्टनसी का सकता सेफ ऑप्शन है तो यहाँ पे धनंजय डिसिल्वा है, बट अब थोड़ा डिफरेंट सोचोगे जैसे इन एक्सपीरियंस कहते हैं श्रीलंका के थोड़े प्लेयर हैं तो उसके बेस पे यहाँ पे जाय रिचर्डसन के वो पेस है, वो कैपेबिलिटी है कि तीन चार विकेट निकाल के दे सकता है, तो इसलिए थोड़ा सोच के जा सकते हो। बाकी सेफ जाना है तो आपके पास वाइस कैप्टनसी के दो अच्छे ऑप्शन है, धनंजय डिसिल्वा और सीन एबट। एक अच्छा ऑप्शन और खुलता है वो है यहाँ पे जोश फिलिपे। बाकी ग्रैंड लीग की टीम वन जो रहेगी मेरे अकॉर्डिंग आपके लिए ग्रैंड लीग की टीम वन ये रहेगी। ग्रैंड लीग की टीम टू जो मेरे अकॉर्डिंग आपके लिए रहने वाली है वो ये रहेगी और ग्रैंड लीग की टीम थ्री ये रहेगी। बाकी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की जो फाइनल टीम होगी मैं वो आफ्टर टॉस आपको टेलीग्राम पे दे दूंगा, तो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना। उसका लिंक वीडियो के नीचे कमेंट है मिल जाएगा, सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे इस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, then उसको ज्वाइन कर लेना। ध्यान से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना जैसे मैंने आपको बताया। तो मिलता है फाइनल टिकट टेलीग्राम पे। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय। बाकी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और घंटी दबा देना ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन और मैसेज आपको सबसे पहले जब भी वीडियो अपलोड करो। तो मिलता है फाइनल टिकट टेलीग्राम पे। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय।